Hello guys, welcome to my YouTube channel that is Rohini classes. आज मैं आप सभी लोगों को जैसे इमेज में शो हो ही रहा होगा, मक्खियों के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट बताऊंगी। तो चलिए जानते हैं। मक्खियां हमेशा जनरली हमारे घरों में देखने में मिल जाती है, तो चलिए जानते हैं इसके बारे में। फर्स्ट है, मक्खियों के बारे में ये कहा जाता है कि उनकी सूंघने की क्षमता काफ़ी तेज़ होती है। एक बार उनके मुंह से जिस चीज़ का स्वाद लग जाता है उसे वो भूलती नहीं है, इसलिए वो बार-बार उसी जगह पर आकर बैठती हैं। नेक्स्ट है, the statesman में छपे एक लेख के मुताबिक मक्खियों का मुंह बेहद ही नाजुक यानी सॉफ्ट होता है। ये इंसान के शरीर पर बैठकर काटती नहीं है, बल्कि ये त्वचा से खाना चूसती हैं। इंसान के शरीर से निकलने वाला कार्बन डाइऑक्साइड मक्खियों का खाना होता है। इसकी वजह से गर्मियों के दिनों में इंसानों के शरीर से निकलने वाले पसीने की तरफ ये आकर्षित होती हैं। चलिए नेक्स्ट है, यह भी माना जाता है कि मक्खियों को हर चीज़ स्लो मोशन में दिखाई देता है। हालांकि मक्खियों के बार-बार वापस लौटकर उसी जगह पर बैठने के पीछे कोई ठोस वैज्ञानिक कारण नहीं बताया जाता है। नेक्स्ट है, किसी भी इंसान के शरीर पर बैठने के बाद वो अपने पैरों को चख कर ये पता लगाती है कि यहाँ उनका भोजन है या नहीं। अगर भोजन होता है तभी वो वहाँ बैठती हैं। औसत तापमान पर एक मक्खी हर रोज़ 30 से 50 अंडे देती हैं। इनका आकार सिर्फ 3 मिलीमीटर होता है। नेक्स्ट है, साल 1933 में वैज्ञानिक थॉमस हंट मॉर्गन ने मक्खियों पर एक रिसर्च की थी, जिसमें पता चला था कि हमारे जीन डीएनए के ज़रिए एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाते हैं। अपनी रिसर्च की बदौलत थॉमस हंट मॉर्गन ने नोबेल पुरस्कार जीता था। वैज्ञानिकों ने अपने किए तमाम रिसर्च में पता लगाया कि इंसानों की 75% बीमारियों की वजह के जीन मक्खियों में भी पाए जाते हैं। तो गाइज़ ये रहे कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट जो कि रिलेटेड थे मक्खियों से, जिन्हें आप हाउस फ्लाई बोलते हैं। I hope आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर मेरे वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक कर सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही गाइस, कल मिलते हैं नए वीडियो के साथ। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thank you guys.